Hey guys, it's Neeraj and you're watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये क्लासेस आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर अच्छी लग रही हैं तो लाइक ज़रूर कर देना। अब कई सवाल उठता है कि सर इतने पहले से प्रिपरेशन क्यों? प्रिपरेशन इसलिए पहले से क्योंकि देखो गवर्नमेंट जॉब के लिए उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी है। ग्रुप सी का क्या हाल है आप जानते ही हो, बताने की ज़रूरत है नहीं। तो there is only and only one way, Uttarakhand DElEd, जो बहुत ईजी एग्जाम होता है और दो साल की ट्रेनिंग के बाद आप तुरंत जो है एज अ प्राइमरी टीचर अपने अपने ही ब्लॉक में आप सिलेक्ट हो सकते हैं। तो इससे बेटर और क्या चाहिए। तो इसीलिए उत्तराखंड deled की तैयारी हम लोगों ने बहुत पहले से शुरू करा दी है और maths की प्रिपरेशन अभी हम कर रहे हैं और अदर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन भी जल्दी शुरू हो जाएगी, एक बार नोटिफिकेशन आने दीजिए। चलिए तो आज की क्लास शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ। अगर किसी को maths का बेसिक पढ़ना है, आप किसी भी बैकग्राउंड के हैं, maths, बायो, कॉमर्स, आर्ट्स, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी सब्जेक्ट, सभी टॉपिक्स के लिंक दिए हुए हैं Playlist के। चार से पांच वीडियोस होंगी, उनको जाके ज़रूर एक बार पढ़िए, आप डेफिनेटली सीख जाएंगे कि कैसे जो है क्वेश्चन को करना है। बहुत ईजिली वहाँ पे मैंने समझा रखा है, कोई भी maths सीख सकता है। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन हमारा है वो है सत्तर लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात एक है। यदि इस मिश्रण में सात लीटर पानी और मिला दिया जाए तो दूध और पानी में क्या अनुपात होगा? देखो बहुत आसान सा क्वेश्चन है। आपको बस एक चीज याद रखनी है कि जब किसी मिश्रण में नया कुछ मिलता है तो दूध में दूध ही मिलाओगे और पानी में पानी ही मिलाओगे, दूध में पानी मत मिला देना या पानी में दूध मत मिला देना। ठीक है, अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, तो टोटल कितना लीटर है? सेवेंटी लीटर है। ठीक है, और अनुपात कितना है मिल्क और वाटर का? फोर रेशियो वन है। तो आ, ये हो जाएगा। अब हम मान लेते हैं कि जो मिल्क है इसको इसको डिवाइड करेंगे, यानी सेवेंटी लीटर टोटल हो गया, डिवाइड करेंगे फोर और वन फाइव से, तो ये कटेगा फोर्टीन टाइम्स, यानी फोर्टीन टाइम्स, यानी फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स और फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन लीटर आपका वाटर हो गया। ठीक है, अब मिल्क है फिफ्टी सिक्स लीटर, ठीक है, ये मिल्क हो गया, और जो वाटर है वो फोर्टीन लीटर है। अब वाटर कितना मिला रहे हो आप? सेवन लीटर वाटर इसमें मिला दो, मिला दिया तो ये हो गया ट्वेंटी वन लीटर। तो अब फिफ्टी सिक्स मिल्क तो उतना ही रहा जितना था, पानी बढ़ गया जो इक्कीस लीटर हो गया। नया अनुपात आपको बताना है, यानी फिफ्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी वन, ठीक है, तो सेवन एट ज़ा सेवन थ्री ज़ा, यानी एट रेशियो थ्री आपका आंसर होगा, जो है ऑप्शन नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। तो आज का जो अगला प्रश्न है वो है दस वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करिए। तो सबसे पहले जी लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला, यानी Profit Percentage का फॉर्मूला क्या होता है? Profit upon cost price into hundred, और प्रॉफिट इक्वल्स टू क्या होता है? एसपी माइनस सीपी। अब इस क्वेश्चन को जो करने का तरीका है ना, वो जो है बहुत लेंदी मेथड है। अगर आप ट्रेडिशनल देखोगे तो मैं आपको एक ट्रिक सिखाता हूं आज। अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है और आने की संभावना बहुत ज्यादा होती है ऐसे क्वेश्चंस की कि कुछ चीजों का क्रय मूल्य कुछ चीजों के विक्रय मूल्य के बराबर है, समझ में आया? जैसे कि यहाँ पे देखो, दस वस्तुओं का क्रय मूल्य, दस वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है, दस वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है वो नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। दिखा नहीं दिखा इतना? तो जब ऐसी कंडीशन आए कि कुछ वस्तुओं का क्रय मूल्य कुछ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो जिसके साथ क्रय मूल्य लिखा हुआ है, जैसे दस के साथ क्या लिखा हुआ है, क्रय मूल्य, तो इसको आप विक्रय मूल्य मान लीजिए, यानी सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे दस रुपए मान लीजिए। और जिसके साथ विक्रय मूल्य लिखा हुआ है उसको आप क्रय मूल्य मान लीजिए, यानी कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा यहाँ पे हमारा नौ रुपए हो जाएगा। तो नौ रुपए क्रय मूल्य, दस रुपए विक्रय मूल्य, यानी फायदा कितने का हुआ, प्रॉफिट कितने का हुआ, एक रुपए का फायदा हुआ। हमें प्रॉफिट Percentage निकालना है। प्रॉफिट Percentage का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन कॉस्ट प्राइस यानी नाइन इंटू यानी hundred upon nine percent, hundred upon nine percent, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा, ग्यारह नौ निन्यानबे और वन अपॉन हंड्रेड। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया। इतना क्लियर है सभी को? इतना क्लियर है ना? बहुत आसान क्वेश्चन था। तो अगर कभी ऐसा होता, हालांकि इसको जब करने जाओगे तो बहुत लंबा जाएगा, लेकिन ये ट्रिक है। अगर कुछ चीजों का क्रय मूल्य कुछ चीजों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो आप हमेशा ऐसे ही करोगे, जिसके साथ क्रय मूल्य लिखा हुआ है उसको विक्रय मूल्य मान लोगे और जिसके साथ विक्रय मूल्य लिखा हुआ है उसको क्रय मूल्य मान लोगे, किसमें, रुपीस के फॉर्म में। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो जो अगला क्वेश्चन हमारा है वो है कक्षा में लड़कियों की संख्या, कक्षा में लड़कों की संख्या, सॉरी लड़कियों की संख्या की चार गुनी है। निम्न में से कौन सी संख्या कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या नहीं हो सकती? देखिए मान लेते हैं लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की चार गुनी है, यानी मान लेते हैं गर्ल्स कितनी है, लड़कियां कितनी है, एक्स है, तो बॉयज कितने होंगे, चार गुनी है, यानी फोर एक्स हो गए। ठीक है, दोनों टोटल कितना हो गया, चार x, x plus four x is equal to five x हो गया। मतलब क्लास में जितने भी बच्चे हैं, क्लास में जितने भी बच्चे हैं उनका जो भी नंबर होगा वो फाइव का मल्टीपल होगा, पांच से गुणा हो जाएगा ना, जो भी होगा फाइव से मल्टीपल होगा। अब इसमें से जो फाइव का मल्टीपल नहीं है वही हमारा आंसर है। यही तो पूछा कि कौन सी संख्या नहीं हो सकती। फोर्टी तो हो सकता है क्योंकि फाइव एट ज़ा फोर्टी नहीं, एक्स की वैल्यू एट हो सकती है। फोर्टी फाइव भी हो सकता है, एक्स की वैल्यू नाइन हो सकती है। फिफ्टी भी हो सकता है, एक्स की वैल्यू टेन हो सकती है, लेकिन फोर्टी टू नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये फाइव का मल्टीपल नहीं है। तो यानी अगर टोटल नंबर फाइव एक्स है तो फोर्टी टू हमारा आंसर होगा, क्योंकि ये फाइव का मल्टीपल नहीं है और ये कुल विद्यार्थियों की संख्या नहीं हो सकती। ठीक है, क्लियर है ना? चलो बहुत बढ़िया, आसान आसान क्वेश्चन हैं आज, बहुत दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका है five three by four, four four by five और सेवन थ्री बाई एट के योग में कौन सी भिन्न को जोड़ा जाए कि परिणाम एक पूर्ण संख्या बन जाए। पूर्ण संख्या का मतलब, पूर्ण संख्या बन जाएगा क्या मतलब है कि एक नंबर बन जाए जो फ्रैक्शन में ना हो बेसिकली। ठीक है, तो क्या करेंगे हम इसको जोड़ लेते हैं। तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और थ्री ट्वेंटी थ्री, तो यानी कितना ये twenty three upon four plus four five ज़ा ट्वेंटी, फिर से ट्वेंटी, ट्वेंटी और four, twenty four upon five.
प्लस एट सेवन ज़ा सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स और थ्री आपका कितना हो जाएगा फिफ्टी नाइन अपॉन एट। सबसे पहले इसमें कोई एक नंबर जोड़ना है कि ये पूर्ण बन जाए, तो सबसे पहले हम इसको जोड़ लेते हैं। इसको जोड़ने के लिए हमारा एलसीएम हो जाएगा फोर्टी, फोर टेन ज़ा फोर्टी यानी दो सौ तीस, प्लस फाइव एट ज़ा फोर्टी यानी चौबीस अट्ठे करना पड़ेगा आपको, फोर एट फोर ज़ा थर्टी टू, कैरी थ्री एट टू ज़ा सिक्सटीन और three nineteen, one ninety two, plus eight five ज़ा फोर्टी, फाइव ज़ा करेंगे फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, कैरी फोर, ठीक है, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी नाइन, इसको जोड़ देंगे यानी two thirty plus one ninety two plus two ninety five, ठीक है, तो ये हो जाएगा फाइव और टू सेवन, नौ नाइन और नाइन एटीन, एटीन और थ्री आपका होता है ट्वेंटी वन, कैरी टू हो गया, टू और टू फोर और टू सिक्स और वन सेवन, तो ये आ गया seven one seven upon forty, ठीक है। अब आपसे कहा जा रहा है कि इसमें हम क्या जोड़ें, इसमें हम क्या जोड़ें कि एक पूर्ण संख्या बन जाए, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो बहुत आसान तरीका है। अब ये तो तय है कि इसमें अगर हम आ, ऐसा नंबर हमें लाना पड़ेगा कि नीचे फोर्टी है, तो नीचे फोर्टी है, देखो ये फोर्टी है, ये फोर्टी है, तो अब हम एक काम करते हैं, हम ट्राई करेंगे, ठीक है। सबसे पहले वन बाई फोर्टी से ट्राई करेंगे। अगर हम इसमें वन बाई फोर्टी ऐड करते हैं तो कितना आता है, सेवन वन एट अपॉन फोर्टी, ठीक है, सेवन वन एट अपॉन फोर्टी, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप ये फोर्टी हो गया, ये एट हो गया, तो अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या फोर्टी से सेवन वन एट डिवाइड हो सकता है? नहीं हो सकता है, ठीक है, नहीं हो सकता। इसका मतलब वन बाई फोर तो नहीं होगा हमारा आंसर, तो इसको मैं रेज कर दे रहा हूँ। दूसरा हम क्या ट्राई कर सकते हैं, दूसरा हम थ्री बाई फोर ट्राई कर सकते हैं। तो ये सेवन वन सेवन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी हो जाएगा, और अपॉन, सॉरी ये फोर्टी था, अपॉन फोर्टी हो जाएगा। तो देखो जीरो से जीरो कट गया और फोर से फोर टू जा फोर वन जा फोर हो गया, ठीक है, और फोर एट थर्टी टू हो गया, यानी एटीन हमारा एक पूर्ण संख्या आ रहा है। इसका मतलब जो हमारा आंसर होगा वो हो गया ऑप्शन थ्री बाई फोर्टी। तो ये आपको ट्राई करना पड़ेगा, ऑप्शन से आपको इसको करना पड़ेगा, तो आप इजीली कर पाओगे, ठीक है, समझ में आया। अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता कि इसमें कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि जो परिणाम है वो ये हो जाए, तो हम क्या करते हैं, इसमें एक्स जोड़ के इक्वल कर देते, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक मेज को छह सौ रुपए में बेचने पर उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है जितने रुपए में मेज को खरीदा गया, तो मेज का क्रय मूल्य निकालना है। देखो ये बड़ा ही अच्छा सा क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। क्रय मूल्य निकालना है यानी आपको कॉस्ट प्राइस निकालना है, है ना, कॉस्ट प्राइस निकालना है। क्या बोला गया है कि जितने प्रतिशत का लाभ हुआ है उतना ही उसका क्रय मूल्य है, यानी अगर क्रय मूल्य एक्स रुपए है तो Profit Percentage भी एक्स परसेंट है, यानी दोनों की जो संख्यात्मक मान है, दोनों की जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो सेम है, ठीक हो गया। सेलिंग प्राइस कितना है, छह सौ रुपए। क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कैसे सॉल्व हो गया, हमें पता है कि जो Profit Percentage इक्वल्स टू होता है वो होता है profit upon cost price into hundred, ठीक है, profit into cost price into hundred. थोड़ा सा लाइट का इशू है, एक सेकंड देना मुझे।
ठीक है, तो profit upon cost price into hundred हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, अब वैल्यू रख देते हैं। तो प्रॉफिट कैसे निकलता है, प्रॉफिट आपका होता है एसपी माइनस सीपी, यानी सिक्स हंड्रेड माइनस एक्स। तो प्रॉफिट Percentage की जगह भी एक्स रखेंगे, प्रॉफिट की जगह रखेंगे six hundred minus x, cost price की जगह रखेंगे एक्स और इंटू हंड्रेड। ठीक हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, देखो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्स को उधर ले जाते हैं, तो ये हो जाएगा x square is equal to six. अब इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस दो तीन चार प्लस हंड्रेड एक्स, ऐसे लिख सकते हैं, इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, थोड़ी देर के लिए मेरी विजिबिलिटी में हटा रहा हूँ जिससे कि हमें थोड़ा सा टाइम मिल पाए इस क्वेश्चन को करने, जगह मिल पाए, सॉरी। ठीक है, तो x square minus sixty thousand plus hundred x हो गया। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम मिडिल टर्म स्प्लिट का यूज करते हैं। तो सबसे पहले इसको सीक्वेंस में लिखेंगे। ठीक है, तो सीक्वेंस में लिखने के लिए हमें थोड़ा सा जगह चाहिए होगी, तो हम एक नई यहाँ पे एक नया पेज ले लेते हैं बढ़िया से। ये हमने एक नया पेज ले लिया। तो हमारी जो इक्वेशन बनी वो बनी देखो एक्स स्क्वायर प्लस का हंड्रेड एक्स और माइनस का आपका कितना है सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, सिक्सटी यही तो था, देखो ये सेम था, हमने इसको कर लिया इक्वल्स टू जीरो। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, इसको बीच में से स्प्लिट करते हैं, यानी एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिखेंगे प्लस का थ्री हंड्रेड एक्स माइनस का टू हंड्रेड एक्स और माइनस का सिक्सटी थाउजेंड। ये जो चीज़ मैंने करी मिडिल टर्म स्प्लिट करी, अगर किसी को इस चीज़ में दिक्कत है तो अभी फिलहाल इसको छोड़ देना। अभी जब मैं रेगुलर क्लासेस कराऊंगा तब इसके लिए अलग से मैं क्लास लूंगा क्योंकि इसकी जरूरत पड़ रही है। ठीक है, एक्स कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा एक्स प्लस थ्री हंड्रेड। ठीक है, फिर माइनस का एक्स कॉमन ले लेंगे, माइनस का एक्स कॉमन नहीं लोगे एक्चुअली, माइनस का टू हंड्रेड कॉमन ले लोगे यहाँ पे, तो माइनस का टू हंड्रेड हमने कॉमन ले लिया तो हो जाएगा एक्स प्लस थ्री हंड्रेड। यानी यहाँ पे एक्स की दो वैल्यू आ गई, एक एक्स की वैल्यू आ गई प्लस का टू हंड्रेड और एक एक्स की वैल्यू आ गई माइनस का थ्री हंड्रेड। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे माइनस का थ्री हंड्रेड आ गई, ठीक है, और प्लस का टू हंड्रेड आ गई। तो माइनस में तो किसी चीज का क्रय मूल्य हो सकता है क्या? माइनस में नहीं हो सकता। किसी चीज की वैल्यू माइनस में हो सकती है? नहीं हो सकती। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी टू हंड्रेड। ठीक है, अगर किसी को इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम हुई है, मतलब अगर दिक्कत हुई है किसी को, तो कोई बात नहीं, ठीक है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि सर क्वेश्चन नंबर 138 समझ में नहीं आया। हो सकता है प्रॉब्लम आई हो, है ना, यहाँ तक तो आ ही गया होगा मुझे लगता है, है ना, इस इस पेज तक तो आ ही गया है, उसके बाद प्रॉब्लम हुई होगी, तो कोई इशू नहीं है, नॉर्मल क्लास में भी हम इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलो फिर एक बार कमेंट सेक्शन में बता देना। ठीक है, चलो थैंक यू सो मच, मिलेंगे आप लोगों से फिर अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, bye bye and take care.